जब किश्मीर के कुलगाम में आतंकियों से बुढबेड गाउं में छिपे थे दो आतंकी सुरक्षा बलो ने आतंकी के तिकाने कोड़ा आया रेडवानी गाउं की घटना गाउं आने और जाने के राफ़ते प्लिए बन खूफी अईजिंसियों से मिली थी आतंकियों की जानकारी उबार शाम पली सीफ रातंकी एंगे बाग वर्च ऑप्रेशन 24 गंटे में मारे गए तीन आतंकी जिघी वालो को पुदूश ने के अब राहत थीं हवादी हथ खराब Central Air Quality Monitoring Commission ने कॉर्ट से कौपा हलब नामा निर्माण कारियों पर लगी रोक बरकरार दवाई बनाने वाली फाक्टरी पुले समय तक करेंगी काम, पेपर, टेक्स्टाइल और कपड़े की फाक्टरी पांच दिन करेंगी काम Thermal Power Plan की विलेक की जागर बेगी संपर के वे लिया गया फैसला Supreme Court में आज़ते सुनवाई स्कूलों को खुलने पर कल की बैठक में होगा विचार देजबनवी तेह तक पर पहुंचा Omicron Variant के मरीजों का अंकला, महराश ने फिर सामने आए चार नहीं मामने अश्रिमंगार में Omicron Variant का एक मामला सामने के बाद हरकम मुश्रीदाबाद में हुई पुष्टी अश्रिमंगार में Omicron की दस्ता की बीच पाबंदियों में चूज 14 दिसंबर से एक जनवरी तक नहीं होगा नाइट कर्फियो अश्रिमंगार में दो मरीजे की पुष्टी है, अजराबाद में चुवालिया से आए एक शक्स में मिला करोना का नहीं है वेरिंट देश में 135 करोण के आँखने पर कहुंचा वाक्सिनेशन की दोस एक दिन में लगे तिरपन लाग टीके मुंबाई में बड़ी ओमिट्रोन की खत्रीकी पाबंदिया हैं, करतेस दिसमबर तक 1144 लागू बिना काम और बिना मास बहार निकलने पर कारवाई दिलियों बड़ते ओमिक्रोन मामले पर सरकार से तर्क रामदिला मैदान को बनाया गया हाई टेक 500 बेड़ वाला स्पतार फट्का में ओमिक्रोन से लगने की तैयारियां तेज पातली पुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लिक्स में 112 बेड़ का केर सेंटर ओमिक्रोन के खते की बीच थाने में खुल गए स्कूल कोरोना नियमों के साथ बजी स्कूल की घंटी केरल में ओमिक्रोन की चार नए मामले तीस की रिपोर्ट का इंतजार पाकिस्तान पर 1971 की फते के 50 साल के मौके पर आज देज भर में जशन शहीद वीर सपूतो को वार्ड मेमोरियल पर पीएम देंगे श्रताज देंगे 1971 की जीत के जशन की सियासी होड मोधी सरकार करेगी शहीदों का सम्मान शहीदों के जरी इंद्रा गांधी की बुर्गान की तैयारी में कॉंग्रेस आज उत्राखन जाएंगे राहूल गांधी तेरा दून निन सिकत्तर के जंग के हीरो पूर फौजियों को करेंगे संबोधर आज किसानों को संबोधर करेंगे पी एम प्राक्रते खेती पर उनलाइन संबोधन लगी पूर खीरी कान पर ग्रेराज मंती अजे मिश्र टेनी के स्तीफे पर की मांग तेज आज दोनों सदनों में हंगामी के आसार अजे मिश्र के तीफे की मांग को सरकार ने किया खारिज पियुष गोयल ने कहा मामला दालत में विचारा धी बेटे के खलास आजिश के तहट अट्या की मामले पर भढ़के अजे मिश्र पत्रकारों के साथ बच सिलुकी लखीमपूर कान को लेकर अखलेश चादवनी योगी सरकार पर साथ निचाना बोले देखते हैं लखीमपूर खीरी पर कप चलता है बुल्टोसर चित्यकूर के हिंदु एकता कुम में उठा मतुरा मंदिर का मामला जगत गुरू राम भध्राचार ने की कॉमन सिविल कोड की माँ चिक कूट में एक्टा कूं में संग कौम्क भागवत ने दिया एक्टा की ताकत का मंत्र हिंदू एक्टा महाकों में पहुंचे देखा गेर करें मनोश शि और देश के मौजुद्धा मुद्धों पर रखी अपनी राय चितपूर्ट बने की अंगांती सती खाने के पैकेट को लेकर आपस में भड़े NCC कैड़ेट्स और सिक्योर्टी एजिंसी के जवान एकता महाकूम ने हाथ अपाई और कुर्सियां फेक कर जड़प, पुलिस ने लाठी चार्ज कर दोनों को अलग किया यूपी में विपक्ष ने योगी सरकार को घेरा, घ्रेराज मंती अजे मिश्रा की बर्खासगी की मांग को लेकर कॉंग्रिस वधायकों का प्रदर्शन यूपी चुनाव के लिए आमादी पार्टी ने तेस किया अभियान, नौईडा में मनीश्र सोधिया बुले सरकार बनी, तो 34 लाग बेरोजगारों को देंगे नौक्ती बिली सटेव गुरुग्राम में आमादी पार्टी ने शिरू किया सदस्तिया अभियान, हर्याना में चुनाव लड़ने की तैयारी देरदून में रक्षा मंती ने किया, सेंड ने धाम का शिलान्यास पाकिस्तान को दिया, कड़ा संदेश अलिगर की एम यू के छात्रों पर लाटी चार्ज की खिलाफ कैंडल मांच, C.A.N.R.C. का विरोध कर रहे छात्रों पर चली लाटिया पंजाब में केजिवार के चिनावी दोरे का आज दूसरा दिन, लांबी में जन सभाकर, जलंदर में निकालीती तिरंगा यात्रा अर्विन केजिवार ने जलंदर से किये दो आदेका, सरकार बनते ही, स्पोर्स उनिवर्स्टी और इंटरनाशनल एरपोर्ट बनवाएंगे बीजेपी शासर प्राज्यों के आठ मुख्यमंत्री शामल यूपी के चिनावी घमा साम्य अखलेश आदव का बड़ा दाउं टिकेट को दिया, साथ चिनाव लड़ने का ने ओता बोले समाजवादी पार्टी में स्वागत है यूपी विदान स्वासरत के पहले दिन विपक्ष ने सरकार को मेंगाई पर घेरा, गन्नाव सिलेंडर के साथ विपक्ष का विरोध प्रदशन जौनपुर में अखलेश आदव की विजय यात्रा का दिंस्टा दिन गाली में उम्रा लोगों का हुजुम लगनों में सीम योगी विदान मंदल दल की बैटिश में होई शामल दोनों डिप्टी सीम मौझूद राजसान के दोलपुर में बीजेपी ने निकाली जन आक्रोश राली, महिला उत्पीडन सहित कई मुद्दों पर गेलो सरकार को घेरा अंदराशने इंदू मंच के मुख्या प्रवीर्तों गड़िया ने मोधी सरकार पर निशाना साधा कहा कई दिन भूखे को खाना चाहिए चौकलेट नहीं घर लोटे किसान नेता राकेश टिकेट मुझफण अगर में सौरब गाउं में भविस्वागत जन दिन पर टिकेट ने काटा केक अपने गाउं पहुचने पर राकेश टिकेट एक बाद फिर भरी उंकार कहा जंग के लिए रहना होगा तयार नहीं बिखने देंगे देश की जमीन लिसानों की घरवा अपसी के बाद गाजी पूर बॉर्डर में अठाएगे बार्केश शुरू हुई गाड़ियों के आवाजाई सिंगू बॉर्डर से घर लोटे आनुरन गारी के कान गाड़ियों के आवाजाई के लिए खोल दी गई हैं सरके गुर्डासपुर में सुबीर बादर की चेतावी सरकार बनी तो सुखजिंदर सिंग रंधावा को भेजेंगे जेल दिली के सर्ता विहार में 16 सार की दर्की की खून से लगपत मिली लाश पुलिस ने कारूपी को किया गिरफतार पतना में एक ट्रक ड्राइवर को बदमाशों ने किया अगवा पुलिस ने फिर्मी स्टायल में बदमाशों को दबोचा पतना सिटी के अगम कुवा में दिन दाहरे घर का तालाद उड़कर लाखों की चोरी पुलिस को अब चोरों की तलाश माराश के बारामती में एक पती नुकला दरिंदा पत्नी का दोस्तों के साथ किया गैंग रेप पुलिस ने पांच को किया गिरफता आग्रा नेक मैला ने दारोगा पर लगाए यौन शोश्रन के आरोप स्पी से की शिकायत गुरकपुर में 36 सार इसे फर्जी नाम से नौकरी कर रहा था शक्स धरा गया दियेम निकी निलंबन की सिफारश माराश के रंदावाद में कोरोना की टीके का फर्जी सेटिफ के देने वाला गिरोच चढ़ा हत्ते चार गिरफतार जारखन के पाकुर में जमीन विवाद में महिला को बं से उड़ाया पती और बच्चे जखनी पुलिस कर रही है कारवाई जलोर के पुजारी हत्यकान का पुलिस ने किया खुला सा तीना रोपी गिरफतार चोड़ी के मकसद से की थी हत्या बाड़मेर में गाउं के सरपंच पर एक शक्स ने किया जान लेवा हमला मामला आपसी रंजिश का महुबा में बच्चों के मिद्धे मील में भारी मिलावट चांच बनी मजाग प्रशासन खामोश समस्तीपूर पुलिस ने भगत अत्या का किया खुलासा अनविश्वास के चक्कत में हुई हत्या तीन गिरफतार उज्जेन में फरजी आईकार्ट के आधार पर महाकार की भसमार्ती में मुस्लिम युवक की एंट्री पुलिस ने किया गिरफतार मेरत प्रवेट पिस्ट्र बनाने वाली फाक्ट्री का भंडा फोर्ड मैगजीन और उपकरणों का जखीरा बरामत 6 रोपी गिरफतार बिहार में औरंगाबाद के डियस पी रहे अनूप लाल के पटना से तावास पर छापा माइनिंग उठाले में सरकार ने किया था निलंबर्ट आंगदेश के पश्चिबी गोदावरी में बड़ा हाथसा 9 की मौत बस में सवारते 47 यात्री गुजरात के दाहोद में गिराए गई पुरानी मारत विस्पोटक का इस्तमाल पानी पत में दिन दाहाडे गोलियां बरसाकर कंप्यूटर सेंटर के मालिक के अत्या पुरानी रंजश में वारदात को दिया अंजाम चंदौली विकाबू कार नहर में गिरी चार की मौत नेवाथ की जुग्यों में लगी आग 130 करी जुग्यां जलकर खाक यूपे के गोंडा में सामने आए हैरान करने वाली पसीरें अस्पिताल में नशे में डांस करते दिखाई दिये डॉक्तर बक्सर में आतिकरमण पर पुलिस और पबलिक में भिड़ात कई पुलिस वाले जख्मी बिली के गोहाती के लिए इंडिगों की नए उडान जो तरा दिसिंध्याने की विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये हरी जंडी प्रिस्मस की चुट्टियों की बिशिमार्चल की कुफरी में बढ़ी सेलानियों की भीड कारोबारियों को अच्छी कमाई की उमीद एदरबाद की 26 सार के उनार सहीदा फलक एशियन कराटे चैंपिन्चिप में करेंगी देश की अगवाई मिर्सी रिवर्स के किताब जित्का सुदेश लोटी और नास कोर संदू मुंबाई एपोर्ट पर जबर्दस स्वागत 64 वे राष्ट्रे निशानेबाजी प्रतियोगता में सिंगल ट्राप और डबल ट्राप में श्रेसी सिंग ने जीता गोल आगरा में एक होनार बिटिया राजकमारी को नला सम्मान पंक्चर बनाकर अपने घर का पालन पोशन करती है किरर के अलाफुजा कोटाय में बर्ड फ्लू की दस तक सरकार ने उठाय एतियाती कदम रास्थान में शुरुआ सर्दी का सितम खतेफुर में पारा लोड़का 2.7 डिगरी तक कुलूर हेलिकॉप्टर हाथ से भी जख्मी में गृप काप्टेन वरुन सिंग का निधन बैंगलीरों में चल रहा था हिलाज हुपा लाय जाएगा गृप काप्टेन वरुन सिंग का पार्थिव शरी 17 दिसंबर को ओगा आंतिम संसकार वरुन सिंग के देवरिया सित पैत्रिक गाउं में सन्नाटा शद्धाजी लेने के लिए उम्रा लोगों का हुजुम झाहीं भूझी लेल सिंगा नदद्ध अ